सुप्रभात सभी को। कक्षा दो में आप सभी का स्वागत है। मैं ज्योति संस्कार स्कूल से आपके सामने लेके आई हूँ संज्ञा। तो जैसा कि हमने पिछली कक्षा के अंदर पढ़ा था कि व्यक्ति के नाम क्या होते हैं, वस्तुओं के नाम क्या होते हैं, तो आज हम पढ़ेंगे स्थानों के नाम में किन किन के नाम आते हैं। ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा। मैं आशा करती हूँ कि आपको मेरी पिछली वीडियो समझ में आई होगी। तो अब हम स्टार्ट करते हैं स्थानों के नाम से। स्थानों के नाम होते क्या है, पहले इसका मतलब समझ लीजिए। कोई भी जगह, कोई भी स्थान का नाम जो होता है वो स्थानों के नाम में आता है। जैसे आप जहाँ रह रहे हो वो भी एक जगह है ना, और उस जगह का नाम है। अगर आप कहीं बाहर जाते हो या मान लो आपका स्कूल में एडमिशन भी होता है, आप दाखिला लेते हो, तब आपके आपको बोलते हैं ना कि अपनी जगह का नाम बताओ कि आप कहाँ रहते हो, आपसे अगर कांटेक्ट करना हो तो, तो आप उसमें अपने जगह मेंशन ज़रूर करते हो कि हम यहाँ रहते हैं, वहाँ रहते हैं। ऐसे ही हमने हर जगह को एक नाम दिया हुआ है जिससे हम उसको पहचान सकें। तो आइए, ऐसे जो मेन मेन स्थान हैं वो कौन कौन से हैं, जैसे हो गया चिड़ियाघर, बगीचा, जयपुर, मंदिर, विद्यालय आदि। अगर आप कहीं घूमने आए, अगर आप चिड़ियाघर घूम के आए हो तो आप बताओगे ना किसको, किसी को कि हम कहाँ घूम कर आए हैं, हम चिड़ियाघर घूम के आए हैं, तो उस जगह का नाम बताया है ना, चिड़ियाघर। अगर आप बगीचे में जाते हो, आप कहोगे कि आज तो मैंने सुबह योगा किया, कहाँ किया, बगीचे में किया, तो वो बगीचा जो है वो उस बगीचे की उस जगह का नाम है। हमने तो अपने घर के अंदर भी छोटी छोटी कमरों को भी अपना नाम दे रखा है। ये रसोई घर है, ठीक है, ये आँगन है, ये शयन कक्ष है, मतलब बेडरूम है। तो ऐसे हमने अपने घर के अंदर भी छोटे छोटे रूम्स को भी अलग अलग नाम दे रखा है, मतलब छोटी छोटी जगह को भी नाम दे रखा है। तो ये सभी हमारे किसमें आते हैं, स्थानों के नाम में आते हैं, चाहे वो मंदिर हो, चाहे वो विद्यालय हो या कुछ भी हो। अब जैसे हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल देखिए आपने, हमारा विद्यालय बहुत सुंदर है, हमारा विद्यालय बहुत सुंदर है। तो इसमें जो विद्यालय है, ये विद्यालय क्या है, ये विद्यालय जो है वो जगह का नाम है कि हमारा विद्यालय बहुत सुंदर। आपसे कोई पूछे कि आप किसके बारे में बात कर रहे हो, आप कहोगे वो तो बहुत सुंदर था जहाँ पर हम जाके आए हैं, जहाँ पर हम पढ़ते हैं। लेकिन वो पूछेंगे कहाँ पढ़ते हो, तो आप बताओगे ना विद्यालय में। और अगर इसका और भी पूछे तो आप उसका नाम भी बता सकते हो विद्यालय का, ठीक है। तो वो जो विद्यालय है वो किसमें आता है, हमारा स्थान के नाम में आता है। हम कल दिल्ली घूमने जाएँगे, हम कल दिल्ली घूमने जाएँगे। तो जो इसमें दिल्ली है ना, वो दिल्ली भी किसका जगह का नाम है ना। अगर आप जा रहे हो घूमने तो बताओगे तो सही ना कि उस जगह का नाम क्या है, क्या है। दिल्ली के अंदर भी आप छोटी छोटी जगहों पे घूमने जाओगे तो उन छोटी छोटी जगहों के भी अलग अलग नाम होते हैं। तो ये सारे हमारे स्थानों के नाम में आते हैं। तीसरा देखिए, मेरा घर मैजिक सिनेमा घर के पास ही है, मेरा घर मैजिक सिनेमा घर के पास ही है।
तो जो हमारा घर है, आपने अपना, आपने बताया कि मेरा घर जो है वो मैजिक सिनेमा घर के पास है। अगर आप सिनेमा घर बताते तो सिनेमा घर तो बहुत सारे हैं, लेकिन आपने पर्टिकुलर बता दिया ना कि मैजिक सिनेमा घर, तो उस घर, उसके पास में ही आपका घर है। तो इससे आपको कोई भी आप जान जाएगा कि आपका घर कहाँ है, आपकी जगह कहाँ है, आप किस जगह पर रहते हो। तो ये जो थे हमारे स्थानों के नाम थे, इस जिससे हमें, हम बता सकते हैं उस जगह का नाम, पर्टिकुलरली उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। हाँ तो बच्चों, अभी हमने स्थानों के नाम को पढ़ा था, अब आते हैं हम भावों के नाम पर। भावों के नाम में क्या क्या आता है? भाव वो होते हैं जो हमारे मन के अंदर से निकलते हैं, जो हम हम खुद करना नहीं चाहते लेकिन हमारे मन मन से अपने आप प्रकट होते हैं। जैसे हमारे अंदर से अच्छाई प्रकट होना, बुराई होना, शांति, प्रेम, जवानी, बुढ़ापा, शरार, शरारत, ये सारे क्या हैं? ये सारे के सारे भाव हैं, ठीक है। और ये भाव जो है वो हमारे अंदर अपने आप आते हैं, ठीक है। अब हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल देखिए इसका, अजय बहुत शरारती लड़का है, अजय बहुत शरारती लड़का है। तो इसमें जो शरारत है वो क्या है? वो उसका भाव है। जो उसकी शरारत जो उसके अंदर से निकल रही है वो क्या है? वो उसका भाव है जो वो प्रकट कर रहा है, शरारत कर रहा है, वो उसके मन के अंदर से अपने आप प्रकट हो रही है, ठीक है, जिसके कारण वो शरारत कर पा रहा है। दूसरा देखिए, हीना और मीना की मित्रता बहुत गहरी है, हीना और मीना की मित्रता बहुत गहरी है। तो इनकी जो मित्रता है वो क्या है? बहुत ही ज़्यादा गहरी है। और इसी के कारण जो मित्रता है वो उनका क्या है? भाव है, क्योंकि उनकी जो मित्रता है वो एक दूसरे के प्रति, एक दूसरे के व्यवहार को देख के उनके मन मन में जो भाव आए उसको मित्रता का रूप मिला। तो ये हमारा क्या हुआ? ये हमारा भाव हुआ, ठीक है। मैं प्रीति से बहुत घृणा करती हूँ, मैं प्रीति से बहुत घृणा करती हूँ। तो जो घृणा है, घृणा मतलब जलन, उस पर गुस्सा करना, उसको बिल्कुल भी पसंद ना करना, ठीक है। तो ये जो घृणा है वो उसके व्यवहार को देखकर मेरे मन में आई होगी, प्रीति के व्यवहार को देख के, उसके आचरण को देख के मेरे अंदर जो भाव आए वो मैंने व्यक्त कर दिए कि मैं प्रीति से बहुत घृणा करती हूँ। तो ये जो है ये भाव मेरे मन से निकले हैं, ठीक है। तो ये सारे के सारे जितने भी आते हैं, जवानी हो गया, बुढ़ापा हो गया, ये सभी हमारे किसमें आते हैं? ये सभी हमारे भाव में आते हैं। तो इसी को हम क्या कहते हैं? भाववाचक संज्ञा कहते हैं। भा सॉरी हाँ, भाववाचक संज्ञा ही कह सकते हैं। तो संज्ञा आप सभी समझ गए समझ गए होंगे, किसी व्यक्ति का नाम, किसी वस्तु का नाम, किसी स्थान का नाम और भाव के नाम को ही हम संज्ञा कहते हैं। आ, मैं आशा करती हूँ कि आपको समझ में आया होगा। Thank you so much.